नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कुछ ही समय पहले मैं the vaccine war Vivek Agnihotri ji की, जिन्होंने द कश्मीर फाइल्स बनाई थी, उनकी अभी जो लेटेस्ट मूवी आई है वो देख करके आया हूँ। मूवी का जो रिव्यू है हम उस पर थोड़े मिनटों के बाद में आएंगे। उससे पहले कुछ छोटी सी बात मुझे आपसे कहनी है। बात छोटी सी होगी परंतु गहरी है। मेरा आपसे अनुरोध है कि इसे ध्यान से सुनिएगा। हम भारतीयों का एक गुण है, ऐसा हमें बताया जाता है, और वो गुण है भूलने का। अब ये बीमारी है या फिर ये वरदान है, ये तो हर कोई अपने अपने हिसाब से, अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से तय करता है। मीडिया, पॉलिटिशियंस और हम स्वयं भी। हमारे साथ में जो कुछ भी बुरा हुआ है उसे भूल जाओ। मुंबई टेरर अटैक, दिल्ली के दंगे, बंगाल के दंगे, यहाँ तक कि भारत का विभाजन, सब भूल जाओ। क्यों याद रखना है? जीवन जीना है, आगे बढ़ना है। और जो हम में स्वयं में अच्छा है, भारत विज्ञान की जननी रही है, मानव सभ्यता को सींचा है, नारियों का भारत में सम्मान सदैव रहा है। परंतु इन सभी बातों को याद क्यों करना है? आज में जियो, हिस्ट्री पे क्यों जाना है? इस तरह की बातें हमारे को बहुत ज़्यादा बताई गई हैं, चलाई गई हैं, इतना कि हमने स्वयं ने इस बात को अब मान लिया है। इसी प्रकार हम ये भी भूल गए कि भारत में ही कोविड की वैक्सीन भी बनी है, जिससे करोड़ों लोगों की जानें बची हैं। परंतु दोस्तों, जो ये भारत की भूमि है, ये जो जननी है, ये जो सजीव धरती है, ये नहीं भूलती है कि यही विज्ञान की जननी है। ये नहीं भूलती है कि मानवता को इसे ही संभाल के रखना है, इसे ही संवारना है। सनातन जो है ये मानवता के कल्याण के लिए है, मानव सभ्यता के उत्थान के लिए है। ये कभी नहीं भूलेंगे, हम भले ही भूल जाएं। और इसी कारण समय समय पर आदि शंकराचार्य, शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, वीर सावरकर जैसे महान सपूत पैदा करे हैं। और जब समय उन ऐसे महान लोगों का नहीं होता है, तब छोटे-छोटे अलग-अलग बिखरे हुए कणों की तरह ये लोगों को निमित्त बना करके अपना कार्य करते हैं। जैसे मुझे निमित्त बना करके भारत के बारे में, भारत के इतिहास के बारे में बातें बताई जा रही हैं। ये मैं नहीं बताता हूँ, ये गुरु की कृपा से होता है, भगवान की इच्छा से होता है। आप जो ये सुन रहे हैं ये भी वैसा ही है। और इसी प्रकार कितने ही लोग आज भी भारत में निमित्त बन करके, उस परम शक्ति का निमित्त बन के कार्य कर रहे हैं। वो डॉक्टर्स हों, वो आर्मी वाले हों, वो साइंटिस्ट्स हों, सभी लोग। और इन्हीं में एक मैं नाम जोड़ देता हूं, vivek agnihotri जी का। उनको भी निमित्त बना करके ये जो भारत की भूमि है ये बहुत कुछ उजागर कर रही है भारत के बारे में।
The vaccine war एक कंप्लीटली साइंटिफिक फिल्म है। इतनी उम्दा फिल्म है कि मैं ये कहूँगा कि इसे आप अपने पूरे परिवार के साथ, छोटे बच्चों के साथ, अपने बुजुर्गों के साथ और विशेष करके जितनी भी आपके घर में नारी शक्ति के स्वरूप हैं उनके साथ ये फिल्म देखने चाहिए। क्योंकि ये फिल्म जो है ये वैसे तो करीब 8-9 चैप्टर्स में बटी हुई है। इसमें 8-9 चैप्टर्स में अलग-अलग, अ, धागों को जोड़ा गया है, पर मैं इस फिल्म को दो भागों में देखता हूँ। एक है साइंस और दूसरा है नारी शक्ति का सम्मान। जी हाँ, ये जो दूसरा भाग है नारी शक्ति का सम्मान, ये इस हद तक पूरी फिल्म में फैला हुआ है कि ये आपको अपने ही घर की जितनी भी नारी शक्ति के स्वरूप हैं उन्हें सम्मान के साथ देखने के लिए विवश कर देगा। आप पहले से ही उन्हें सम्मान के साथ देखते थे तो उनके प्रति और अधिक आदर बढ़ जाएगा।
More, more. Every Indian, every child, every mother, every father can watch it. India can't do it, India can do it. It was a very good storyline. I'm a loss of words for these women scientists who balance their family life. And they're such simple, you know, they are like deities to me, divas, they're goddesses.
अब यहाँ पर मैं पहले बात करता हूँ साइंस के। साइंस के अंदर पहला तो ये है कि साइंटिस्ट्स को सेलिब्रेट किया है, पर साइंटिस्ट को हम सेलिब्रेट कैसे करेंगे? इनके काम को दिखा करके, ये बता करके कि वायरस के लिए वैक्सीन बनाना, भले ही हम आम लोगों को लगता था कि 8-9 महीनों में कैसे बन सकती है वैक्सीन, पता नहीं कैसी रहेगी, क्या एफिकेसी रहेगी इसकी, काम करेगी कि नहीं करेगी, परंतु वो जो समय था वो इन साइंटिस्ट के लिए कितना इम्पॉर्टेंट था, क्रूशल था और डेंजरस था, ये हम आम जो लोग हैं ये नहीं समझ सकते हैं। और इसी भाग में, यानी जो साइंस वाला भाग है, इसी के अंदर 4 और बिंदु आते हैं। एक यानी कि कुछ पैरेलल साथ में चल रहा होता है। एक कि ये वैक्सीन तो बना रहे हैं, पर साथ ही साथ ये जो इंटरनेशनल लॉबी है जो इन्हें रोकने में लगी हुई है, भारत जो सबसे बड़ा मार्केट हो सकता था फाइजर जैसी वैक्सीन्स के लिए या फिर ऐसी कंपनीज के लिए, जिससे कि उनका फ़ायदा होता और हमारा नुकसान होता, परंतु ये जो साइंटिस्ट हैं ये साइंस पर ध्यान लगाते हुए भी इस लॉबी से लड़ रहे हैं, क्योंकि ये इनके काम में अड़ंगा लगा रहे हैं। तो ये इस पैरेलल को भी साथ में दिखाया, इस नैरेटिव को भी सामने दिखाया है। साथ ही साथ जो डर है उसको भी दिखाया है, साइंटिस्ट का डर है, जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो कितनी दिक्कतों के साथ में काम कर रहे होते हैं।
डॉक्टर्स का अपनी जितनी भी उनकी दिक्कतें हैं वो भी इन्होंने बहुत सुंदरता के साथ में दिखाई है। साथ ही साथ में ये भी बताना ज़रूरी है कि ये जो वायरस आया था ये लैब लीक था, ये नेचुरल म्यूटेशन के साथ में हुआ था या फिर ये क्रिएटेड था। इन सभी बातों को पैरेलली लेकर के इस फिल्म में चला गया है। यानी कि जो साइंटिस्ट हैं वो केवल साइंटिस्ट नहीं हैं, वो एक सोल्जर की तरह हर एक फ्रंट पर लड़ रहे हैं, क्योंकि इनका एक ही फोकस है वैक्सीन। और इस वैक्सीन को रोकने के लिए कितनी सारी ताकतें आ जाती हैं। और यहीं पर ही दिखाया है कि किस प्रकार मीडिया, कोर्ट, सेलेब्स, पॉलिटिशियंस, इन सभी, ये सभी लोग एक नेक्सस की तरह भारत की पहली वैक्सीन को रोकने में किस प्रकार कार्य करते हैं। यानी इसमें ड्रामा भी आ जाता है, एंटरटेनमेंट भी आ जाता है, पर मुख्य बिंदु साइंस ही रहता है। दूसरी ओर जो नारी शक्ति है, यानी कि ये फैक्ट पता नहीं हमें ध्यान है कि नहीं है, पता है कि नहीं है कि आईसीएमआर जिसने वैक्सीन बनाई उसमें 70% साइंटिस्ट महिलाएं थीं। यानी जो वैक्सीन बनी है उसमें महिलाओं का कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है, ये हमें से कितने लोगों को पता होगा। ये बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए। इससे भारत की जो महिला है, जो नारी है, उसमें आत्मसम्मान, आत्मविश्वास बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। कितना समय हो गया है कोविड को लगभग समाप्त हुए, एक आम जीवन फिर से चालू हुए, परंतु कितने ऐसे बॉलीवुड के बड़े-बड़े प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं जिन्होंने वैक्सीन के ऊपर हमारी इतनी बड़ी उपलब्धि रही है। ये हम चंद्रयान को सेलिब्रेट कर रहे हैं, परंतु हम वैक्सीन को सेलिब्रेट नहीं कर रहे हैं। अब यहीं पर एक और चीज़ देखिए कि मुंबई टेरर अटैक हो जाता है तो जो डायरेक्टर्स हैं वो उस साइट पर पहुंच करके कुछ ही दिनों बाद कुछ रॉ फुटेज ले लेते हैं, नामों की ये बुकिंग करा लेते हैं कि इस नाम से हम मुंबई टेरर अटैक पर फिल्म बनाएंगे जिसमें बताएंगे कि भारत किस तरह से फेल हुआ है। परंतु ये सभी डायरेक्टर्स सोते रहते हैं जब इतनी बड़ी उपलब्धि हो जाती है। नारी शक्ति जो है ये भारत की सभ्यता की, संस्कृति की नींव ही नहीं है, एक पिलर है ये। इस फिल्म के अंदर इसे ही दर्शाया गया है। ये जो नारी है ये साइंटिस्ट भी है, साथ ही साथ में ये गृहिणी भी है, ये घर भी संभाल रही है, इसके बच्चे भी हैं, पति भी है। बच्चे जो हैं वे अपनी माँ को देखे हुए कितने दिन बिता लेते हैं, उनमें कुछ कुछ साइकोलॉजिकल इश्यूज आने शुरू हो जाते हैं, परंतु जो माँ है वो दुर्गा की तरह, महिषासुर रूपी महिषासुर की तरह ये जो वायरस था इसे भिड़ने में लगी रहती है। अष्टभुजा दुर्गा की तरह ये जो नारी है ये सभी को संभाल रही है। बॉलीवुड की जितने भी पहले की फिल्में आई हैं जो कि विमेन सेंट्रिक रही हैं, उसके अंदर आप देखेंगे कि जो फीमेल है, जो फीमेल प्रोटैगनिस्ट है, वो जब वो सक्सेसफुल हो जाती है तो उसमें एक दंभ आ जाता है। वो समाज से लड़ती है, वो अपने पति से लड़ती है, वो अपने सास ससुर से लड़ती है। परंतु इस फिल्म के अंदर जो नारी है, जो गृहिणी है, जो साइंटिस्ट है, वो इसी समाज को जोड़ करके चलती है। बहुत सुंदरता के साथ इसमें यह भी दिखाया है कि जो पति है वो भी हेल्प कर रहा है, वो भी पत्नी का ध्यान रख रहा है। बच्चे जो हैं वो भी समझ रहे हैं कि मेरी माँ जो है वो दुनिया के लिए, देश के लिए कुछ अच्छा काम करने जा रही है। साथ ही साथ में मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक के बारे में भी कुछ बोलूँगा कि कुछ जगहों पर जब साइंस की बात आती है, दो तरह के बैकग्राउंड म्यूज़िक यहाँ पर आते हैं। जब वो वायरस को आइसोलेट कर रहे होते हैं तो एक बंद मास्क जो हर तरफ से बंद है, उस मास्क में जिस तरह से हम सांस लेते थे, उस आवाज़ को यहाँ पर बहुत ही सीरियसनेस के साथ में दिखाया है। यानी बताते हुए कि वो जो वायरस है वो आपकी सांस रोक लेगा और जो साइंटिस्ट उस लैब में काम कर रहे हैं वो इस डेंजर के साथ में, इस खतरे के साथ में पूरी दुनिया को बचाने के लिए लगे हुए हैं। और दूसरा, ये जब साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट्स कर रहे होते हैं तो बहुत ही सुंदरता के साथ में ऋग्वेद के ही नासदीय सूक्त को बताया गया है। सृष्टि से पहले सत नहीं था, असत भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। यानी जो विज्ञान है, पूर्ण रूप से जो विज्ञान है वो यहां पर बताया गया है। हमारे ऋग्वेद से इसको जोड़ करके बताया गया है। एक बहुत ही सटल बात पूरी फिल्म के अंदर आती है जिसे देख करके आपको बहुत प्रसन्नता होगी, वो ये कि जो इस फिल्म के अंदर साइंटिस्ट्स हैं ये सभी भगवान पर भी विश्वास रखते हैं। ये मंदिर जाकर के पूजा अर्चना नहीं करते हैं, ये भजन नहीं गा रहे होते हैं, परंतु बहुत सटल तरीके से गीता का उपदेश दिखाया गया है। तो मैं यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारी संस्कृति है वो कितनी वैज्ञानिक है। डीजे होते हैं, ये अपने घर में होते हैं, इनकी बेटी चम्मच से खाना खा रही होती है, तभी अपनी बेटी को कहते हैं, जो भी कहते हैं मैं यहाँ पर आपको वो नहीं बताऊंगा, मैं स्पॉयलर्स नहीं दूंगा, मैं बस ये बता रहा हूँ कि ये जो फिल्म है ये देखने लायक है, इसे आप जाकर के देखिए। यदि आप सनातन पर गर्व करते हैं, अपने भारतीय होने पर गर्व करते हैं, तब आप अपने पूरे परिवार को लेकर के जाकर के फिल्म देखिए। सत्य मानिए, निराश नहीं होंगे। हाँ, यदि आपके मन में है कि एंटरटेनमेंट होना चाहिए, गाने होने चाहिए, कुछ रोना धोना होना चाहिए, ड्रामा होना चाहिए पूरे तरीके से, तब वो नहीं है। परंतु जो देशद्रोही जो तत्व हैं, जो मीडिया के लोग हैं, जो बाहर से फंडिंग लेकर के भारत की छवि खराब करते हैं, उन सभी को परत दर परत उतारा गया है। उनकी सभी झूठ की परतों को, उनको नंगा करके सबके सामने, दुनिया के सामने दिखाया गया है। वहाँ पर ये आखिरी पार्ट है फिल्म का, यहाँ पर आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग मेरी बात मान करके इस फिल्म को देखेंगे। यदि देख ली होगी तो कृपया करके कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि फिल्म आपको कैसी लगी। जब देख करके आएंगे तब भी कृपया करके मुझे बताइएगा कि आपका क्या मत रहा। इसी के साथ मैं सिद्धार्थ आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूं। जाने से पहले आप सभी से मैं विनती करता हूं कि इस वीडियो को आप लाइक कर लीजिए, शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और जितना हो सके उतना अधिक श्री सहयोग भी अवश्य प्रदान करें। डिटेल कमेंट सेक्शन में दिए गए हैं, जिसमें से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से 100, 200, 500 जितना भी आपके मन में आए श्री सहयोग करिएगा, बहुत प्रोत्साहन मिलता है। मैं सिद्धार्थ आप सभी से पुनः जाने की अनुमति लेता हूँ। धन्यवाद।